हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Sagar यूट्यूब चैनल और आज हम ये देखेंगे कि एक स्पीकर कैसे काम करता है। आपको पता होगा speakers जो होते हैं वो मोबाइल फ़ोन्स में, लैपटॉप्स में, म्यूज़िक सिस्टम्स में, जितनी भी जितनी भी ऑडियो डिवाइसेस हैं जो आवाज़ निकालते हैं अपने अंदर से, सॉन्ग्स जिससे आप प्ले करते हैं, एम पी थ्री प्ले करते हैं, म्यूज़िक सिस्टम होते हैं, उनमें speakers का यूज़ होता है। तो हम ये जानेंगे कि आखिर ये speakers काम कैसे करते हैं, कैसे इनमें से आवाज़ आती है, क्या सिद्धांत है, किस प्रिंसिपल पे ये काम करते हैं। तो उसका प्रैक्टिकल दिखाने के लिए, उसको बता, वो बताने के लिए कि वो कैसे काम करता है, मेरे पास एक छोटा सा स्पीकर है, आप देख सकते हैं, एक छोटा सा स्पीकर मेरे पास है और हम अब इसे खोलेंगे और अंदर देखेंगे इसमें क्या होता है। उससे पहले, इस चीज़ को समझने से पहले हम मैग्नेट्स को यानी चुंबकों को समझेंगे कि वो कैसे काम करती हैं। तो इसको साइड में रखते हैं और दो चुंबक ले आते हैं। ये देखिए, ये दो चुंबक हैं, बटन जैसे दिखने वाली ये चुंबक हैं। तो इनको हम अगर पास लाएं तो क्या होगा, गेस कीजिए। ये चिपक जाएंगी, लेकिन ये नहीं चिपक रही हैं। क्यों? चुंबक के दो पोल होते हैं, साउथ और नॉर्थ। दोनों चुंबक के अगर एक जैसे पोल को अगर आप पास लाएंगे तो वो एक दूसरे से दूर भागेंगी। तो इस केस में हो सकता है ये भी इसका नॉर्थ पोल हो और इसका भी ये नॉर्थ पोल हो। इस केस में हम इनको अगर पास लाएंगे तो ये एक दूसरे से दूर भागेंगी। लेकिन अगर हम इनके पोल को बदल दें, मतलब एक चुंबक का साउथ पोल कर दें और एक चुंबक का नॉर्थ पोल कर दें, तो क्या होगा, करके देखते हैं। इसको पलटा तो देखिए पलटते ही ये चिपक गया। क्यों? क्योंकि अलग-अलग पोल हैं। ये इसका नॉर्थ हो गया, इसका साउथ हो गया। पास लाएंगे तो चिपक जाएगा। और अगर इसको पलट दें, अलग-अलग पोल होंगे तो क्या होगा, दूर भागेगी। तो हमने ये सीखा कि चुंबक के एक जैसे पोल दूर भागते हैं और अलग-अलग पोल पास में आकर चिपक जाते हैं। चलो ये हमने सीख लिया, अब इसको साइड करते हैं। अब हम अपने स्पीकर को लाते हैं और इसको खोल के देखते हैं कि कैसे काम करता है। हम इसको, इसके जो आगे का ये डायाफ्राम बोल सकते हैं इसको, जो भी है, इस सरफेस को काटेंगे। देख सकते हैं ये मैंने काट दिया। तो ये तो नॉर्मल सा एक कागज़ निकला और ज़रा इसके अंदर देखते हैं क्या है।
ये देखिए, तो इसमें ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं, थोड़ी सी चीज़ें हैं। ये जो आप चीज़ देख रहे हैं, इसमें वायर लिपटा हुआ है, ये क्या है? ये एक electromagnet है। इससे पहली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि electromagnet क्या होती है। Electromagnet वो होती है जिसमें हम अगर बिजली देते हैं तो वो मैग्नेट बन जाती है। वो तभी मैग्नेट बनती है जब उसमें हम बिजली देते हैं, राइट? तो यहाँ पर एक electromagnet है जो जिसको अगर करंट देंगे तो वो मैग्नेट बन जाएगी, वैसे वो मैग्नेट की प्रॉपर्टी शो नहीं करेगी। और हमारे पास एक परमानेंट मैग्नेट है, देख सकते हैं आप, ये इसमें मेरा कटर जो लोहे का बना है चिपक रहा है इसमें, मतलब ये चुंबक है और ये एक electromagnet है। अब जैसे कि हमने पहले समझा था कि एक पोल और दूसरा पोल अगर सेम हो तो दूर भागते हैं। ये जो electromagnet है ये इस चुंबक के ऊपर थी, जैसे हमने इसको निकाला। अब इसमें कोई प्रक्रिया नहीं होगी, लेकिन अगर इस electromagnet को हटा देता हूं मैं, अगर इस electromagnet को हम करंट देंगे तो ये मैग्नेट बन जाएगी। और अगर इस मैग्नेट का और इस मैग्नेट का पोल एक जैसा हुआ तो इसमें कौन सी हल्की चीज़ है? ये, तो ये ऊपर को भागेगी। और इसमें पल्सेस वाला करंट आता है, इस electromagnet में पल्सेस वाला करंट आता है ऑडियो डिवाइस से, और ये बहुत ही जल्दी एक सेकंड में कई बार ऐसे ऊपर नीचे जाती है, क्योंकि जब इसको करंट मिलता है तो ये ऊपर हो जाती है, फिर ये नीचे जाती है, फिर इसको करंट मिलता है, फिर ये ऊपर हो जाती है। ऐसे इसमें वाइब्रेशन पैदा होती है। इसके डायाफ्राम में, इसके आगे जो लगा रहता है, इसमें वाइब्रेशन पैदा होती है, उसी से आवाज़ बनती है। ऐसे ही speaker काम करता है। तो यहाँ पर electromagnet है, इसके दो तार यहाँ इसमें कनेक्ट थे और इसको सिर्फ करंट दिया जाता है, और इसको जब करंट दिया जाता है तो ये मैग्नेट बन जाती है, और जैसे ही मैग्नेट बनती है इन दोनों के पोल मैच कर जाते हैं, और आपको पता है एक जैसे पोल एक दूसरे से दूर भागते हैं, तो ये दूर भागता है और ये जैसे ही वाइब्रेशन पैदा करता है तो ये डायाफ्राम में वाइब्रेशन पैदा करता है, और आपको पता है कि अगर कोई चीज़ वाइब्रेट करती है तो वो आवाज़ पैदा करती है। ऐसे ही speaker काम करता है। I hope आपको पता चल गया होगा speaker कैसे काम करता है और आ, क्या इसमें प्रोसीजर होता है, कैसे मैग्नेट एक दूसरे को रिपल करती है और आवाज़ आती है। अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहे। Thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.